Hello friends, welcome to my YouTube channel BULL MARKETS. आज हम HDFC Bank, ICICI Bank और Kotak Mahindra Bank का थर्ड क्वार्टर का रिजल्ट्स का Analysis करेंगे और डिसाइड करेंगे कि हमें किस बैंक में लॉन्ग टर्म के लिए invest करना है। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को एंड तक देखिए। अभी हम कुछ बैलेंस शीट आइटम्स की बात करेंगे। डिपॉजिट्स यानी कि बैंक के पास में जो सेविंग अकाउंट या फिर फिक्स्ड डिपॉजिट में पैसा पड़ा है उसे हम डिपॉजिट्स में कैटेगराइज करते हैं। HDFC Bank ने थर्ड क्वार्टर में डिपॉजिट्स में 19% की ग्रोथ दिखाई है, ICICI Bank ने 22% की, वही Kotak Mahindra Bank में माइनस वन परसेंट की ग्रोथ दिखाई है। एडवांसेस में जैसे कि जो बैंक अगर कस्टमर्स को लोन देती है उसे वो एडवांसेस में दिखाते हैं। HDFC Bank ने 16% की लोन ग्रोथ यानी कि एडवांसेस की ग्रोथ दिखाई है, ICICI Bank ने 10% की, वही Kotak Mahindra Bank ने 11% की। अगर हम एडवांसेस और डिपॉजिट्स की बात करें तो HDFC Bank और ICICI Bank ने काफी अच्छी ग्रोथ दिखाई है। अभी हम कासा Ratio की बात करेंगे। HDFC Bank का कासा Ratio है 43%, ICICI Bank का कासा Ratio है 41.8% और Kotak Mahindra Bank का कासा Ratio है 58.9%। जितना ज्यादा कासा Ratio होगा उतना ही बैंक के लिए प्रॉफिटेबल होता है। अभी हम कुछ की रेशियोज देखेंगे। Return on equity HDFC Bank का 16.5% है, ICICI Bank का 9.4% है, वही Kotak Mahindra Bank का Return on Equity 13.7% है। आइडियली ये 15% के ऊपर होना चाहिए, तभी ये कंपनी के लिए फेवरेबल माना जाता है। अगर हम NPA की बात करें तो HDFC Bank का NPA 0.09% है, जो कि बेस्ट इन द इंडस्ट्री है। वही ICICI Bank का नेट NPA है 0.63% और Kotak Mahindra Bank का नेट NPA है 0.5%। अभी हम Net Interest Margin Ratio की बात करेंगे। HDFC Bank का Net Interest Margin Ratio 4.2% है, ICICI Bank का 3.57% है, वही Kotak Mahindra Bank का 4.58 है। ये अगर 4% के ऊपर हो तो ये फेवरेबल माना जाता है। सबसे पहले हम कुछ की फिगर्स देख लेंगे। HDFC Bank का Current Market Price है 1575 रुपीस, ICICI Bank का Current Market Price है 622 रुपीस, वही Kotak Mahindra Bank का Current Market Price है 1850 रुपीस। अगर हम पी Ratio की बात करें तो HDFC Bank का पी Ratio 28 का है, ICICI Bank का पी Ratio 26 का है, वही Kotak Mahindra Bank का पी Ratio 34 का है। अगर हम वैल्यूएशंस की बात करें तो HDFC Bank और ICICI Bank सस्ते वैल्यूएशंस पे अवेलेबल है, वही Kotak Mahindra Bank थोड़ा सा एक्सपेंसिव दिखाई देता है। अगर हम नेट इंटरेस्ट इनकम की बात करें तो HDFC Bank ने 15% का ग्रोथ दिखाया है, ICICI Bank ने 16% का ग्रोथ दिखाया है, वही Kotak Mahindra Bank ने 17% का ग्रोथ दिखाया है। तीनों ही बैंक ने इक्वली दिखाया है, ज्यादा कोई अंतर नहीं है। अगर हम प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो HDFC Bank का प्रॉफिट ग्रोथ है 18% का, ICICI Bank का प्रॉफिट ग्रोथ है 19% का, वही Kotak Mahindra Bank का प्रॉफिट ग्रोथ है 11% का।
अभी हम लास्ट टेन इयर्स का परफॉर्मेंस देखेंगे। HDFC Bank में अगर आपने 10 साल पहले दस हजार रुपए निवेश किए होते तो आज आपके पास में लगभग सिक्सटी थाउजेंड रुपीज होते at the rate of twenty percent. वही अगर आपने ICICI Bank में दस हजार रुपए निवेश किए होते तो आज आपके पास में लगभग ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज होते at the rate of ten percent. वही अगर आपने Kotak Mahindra Bank में दस हजार रुपए निवेश किए होते तो आज आपके पास में लगभग एटी एट थाउजेंड रुपीज होते at the rate of twenty four percent. अभी हम लास्ट फाइव इयर्स का स्टॉक परफॉर्मेंस देखेंगे। अगर पांच साल पहले आपने HDFC Bank में दस हजार रुपए निवेश किए होते तो आज आपके पास में लगभग ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज होते at the rate of twenty one percent. वही अगर आपने ICICI Bank में पांच साल पहले दस हजार रुपए निवेश किए होते तो आज आपके पास में लगभग ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज होते at the rate of seventeen percent. वही अगर आपने Kotak Mahindra Bank में पांच साल पहले दस हजार रुपए निवेश किए होते तो आज आपके पास में लगभग ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज होते at the rate of twenty three percent. अगर हम लास्ट टेन ईयर्स या फाइव ईयर्स का रिटर्न्स का देखें तो Kotak Mahindra Bank ने दोनों ही बैंक को आउट परफॉर्म किया है। अगर हम थर्ड क्वार्टर की बात करें तो HDFC Bank और ICICI Bank ने काफी अच्छे रिजल्ट्स पेश किए हैं। अगर आपको 12 टू 15 परसेंट का सेफ रिटर्न चाहिए तो आप HDFC Bank के साथ जा सकते हो, वहां पे आपको सेफ रिटर्न मिल जाएगा। अगर आप एग्रेसिव बेट लेना चाहते हो, यानी कि अगर आपको रिस्क लेनी है तो आप ICICI Bank या Kotak Mahindra Bank दोनों में से किसी एक के साथ जा सकते हो। वहां पे आपको रिस्क भी ज्यादा रहेगी लेकिन वहां पे आपका रिटर्न बन जाएगा। Thanks for watching guys. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही स्टॉक आइडियाज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।